बच्चो कैसे हैं आप सभी उमीद करते हूं बच्चो आप सभी बहुत अच्छे होंगे चलिए बच्चो हम सभी solve करते हैं समा vacation का holiday homework, subject है बच्चो हमारा maths class first के बारे में हम यहां बात करेंगे कि class first का क्या work हमें दिया गया है date 15th में, 15th में बच्चो हमारी date है, day है Saturday तो बच्चो आप सभी वीडियो को ध्यान से देखिए देखिए बच्चो first activity हमें दी गई है make caterpillar using circular shaped item like bangles in your notebook देखिए बच्चो आप सभी को एक caterpillar बनाना है, ठीक है circular shaped item से, circular shaped क्या होती है ऐसे इस तरह से बच्चो गोल, गोल तरे का कोई भी item जैसे कि यहाँ पर आपको बोला गया है, चूड़ी bangles को बोलते हैं, चूड़ी, ठीक है तो bangles से आप बना सकते हैं, ठीक है छोटी अगर आपके घर में बाउल है, कटोरी है तो उससे बना सकते हैं, बोटल, बोटल की cap से ढखकन से आप बना सकते हैं, ठीक है बच्चो तो इस तरह से आपको caterpillar बनाना है सभी को, ठीक है तो चलिए हम बनाते हैं, इस तरह से बच्चो सबसे पहले आपको एक round बनाना है ठीके then इसकी eyes बनानी है और इस तरह से इसके सर पे दो antennas बनाने है ठीके उसके बाद इस तरह से आपको इस तरह से बनाते जाना है ओके आया सभी को समझ में फिर बच्चों क्या करना है हमें इस तरह से इनके लैक्स भी हमें बनाने हैं अब अच्छो आप सभी को पता भी होगा कि कैटरपिलर कौन से कलर का होता है कैटरपिलर होता है ग्रीन कलर तो आप इसमें ग्रीन कलर करेंगे बच्छो आप सभी ने कैटरपिलर देखा ही होगा तो बच्चो इस तरह से ओरता है ना caterpillar तो बच्चो आप सभी देखी इस तरह से caterpillar बनाएंगे ठीक है next question देखी बच्चो next question हमें क्या दिया है activity with the help of your parents trace the following object on your notebook and then color all the circular object green square object as blue and rectangular object as red देखी बच्चो आप सभी को क्या करना है अपने parents की help से आप सभी को बच्चो यहां कुछ item दिये है bangles मिन्स चूड़ी matchbox मिन्स माचिस का डबबा dice बच्चो जिससे हम लूडो खेलते हैं वो वाला dice आप सभी को पता जिस पे numbering लिखी होती है bottle cap यानि bottle का डखकन बच्चो यह सारे pictures आपको अपनी copy में draw करने है ठीक है उसके बाद बच्चो आप लोगों को बोला गया है कि जो circular object है यानि कि जो goal है तो बच्चो goal हमारा क्या क्या है इसमें तो देखी बच्चो goal हमारा bangle और bottle cap है तो बच्चो इसमें हमें green color करना है match box हमारा rectangular shape है rectangular आप सभी को पता इस तरह से होती है इसमें हमें red color करना है तो red color हमने कर दिया इस shape में आप सभी को बच्चो देखी इस तरह से करना है मैं बताती हूँ आपको लिखना है circular ठीक है, square and then rectangular shapes आप सभी को लिखनी है, circular shape होती है हमारी इस तरह से square होती है हमारी इस तरह से and rectangular shape होती हमारी इस तरह से बच्चो, square में हमारी जो length और breadth है वो same होती है ठीक है, और rectangular में length और breadth different होती है तो यह चीज आप ध्यान रखें, आप देखें, circular हमारा कौन-कौन सा है bangle and bottle cap, यह दोनों हमारी circular shape के है square है हमारा dice and rectangular है हमारा match box, ठीक है इस तरह से बच्चो आपको लिखना है फिर बोला काया है, circular object में हमें green color करना है तो देखें बच्चो, circular object जो है, हम बनाएंगे हमने बनाया और उसमें इस तरह से green color, जैसे चूड़ी बनाए तो चूड़ी में green कर दिया और bottle का cap बनाया, तो bottle के cap में भी हमने green कर दिया ठीके, अब बच्चो हमने dice बनाया, dice कौन से color का होगा, dice हमारे होगा blue color का ठीके, तो dice बना के उसमें आपको blue color करना है, ठीके बच्चो and then match box है, match box है हमारा red color का, तो match box में हमने red color इस तरह से कर दिया बच्चो देखे, आया सभी को समझ में कि किस तरह से आपको जो है, अपना work complete करना है, question complete करना है चलिए बच्चो हमारा जो next question है, वो हम देखते है creative work, food color, orange, eat orange color food item, देखे बच्चो आज हमारा जो color है, वो कौन सा है, orange, orange color बच्चो आप सभी जानते होंगे मौसमी का जो color होता है, वो होता है orange color, ठीके बच्चो तो अब सभी को, orange color का food item खाना है, like orange, musk melon, pumpkin, etc drink छाच और orange juice, family fun time, game, पत्ते पे पत्ता, with playing cards chess, play with your family and friends बच्चो देखिए, playing cards जो हमारे cards आते हैं, ताश आते हैं, उनसे आपको पत्ते पे पत्ता गेम खेलना है, या आपको chess खेलना है, अपने friends ये family के साथ activity, talk with your grandparents और parents about their childhood games, hobbies, favorite food, etc बच्चो देखिए, आपको अपने parents, grandparents से बात करनी है, उनसे पूछना है, कि उनके जमाने में जब वो बच्चे हुआ करते थे, जब वो छोटे थे, तो उस टाम पे कौन-कौन से गेम वो खेला करते थे, उनकी hobbies क्या थी, उनके favorite food क्या थे, और जैसे कि उनका favorite song क्या था, उनके favorite चीजों के बारे में आपको यहाँ उनसे पता करना है, ठीके बच्चो इस तरह से बच्चो आप सभी को जो है अपने वरक्षीट कम्प्लीट करनी है, तो आप सभी वीडियो को देखिए और अपनी वरक् दबा करके मेरे चैनल को सिस्क्राइब कर लिजे, ताकि बच्चो आगे जो मैं आप लोग के लिए वीडियोस बनाऊंगी, उसका notification आपको easily मिल सके और आप easily वीडियोस को देख सके, thanks for watching students